हम सभी लोग जब भी कोई सामान बाहर मार्केट से परचेज कर कर अपने घर लाते हैं तो उससे पहले हम उस प्रोडक्ट को चेक करते हैं कि वो सेफ़ है कि नहीं सेफ़ है। आप सपोज कि आप जो है कोई फ्रूट या फिर कोई वेजिटेबल परचेज करके लाते हैं तो पहले आप चेक करते हैं ना फ्रूट को कि वो सड़ा तो नहीं है या फिर गला तो नहीं, उसमें कीड़े तो नहीं लग गए हैं। वेजिटेबल्स को आप चेक करते हो कि वो अच्छी क्वालिटी का है, फ्रेश वेजिटेबल है कि नहीं है, क्योंकि वो आप घर लेके आओगे उसको आपके फैमिली मेम्बर्स आप खाओगे तो कहीं ना कहीं अगर वो ख़राब हुआ तो उसका कुछ ना कुछ निगेटिव इम्पैक्ट जो है आपकी हेल्थ पर, आपकी फैमिली की हेल्थ पर पड़ सकता है। तो इसी तरीके से जब इंटरनेशनल ट्रेड होता है तो वहाँ पर जो हमारी कंट्री है फिर जो भी कंट्री है वो किसी दूसरे कंट्री से बहुत सारे प्रोडक्ट को इंपोर्ट करती है। किसी दूसरे कंट्री से, एक कंट्री किसी दूसरे कंट्री से बहुत सारे प्रोडक्ट इंपोर्ट करती है, यानी कि बहुत सारे प्रोडक्ट मंगवाती है। उनमें से कुछ जो है वो हो सकता है कि वेजिटेबल हो, फ्रूट्स हो, या फिर मीट हो, पोल्ट्री हो, या फिर डेयरी प्रोडक्ट भी हो सकता है। तो डिफरेंट टाइप के आइटम्स होते हैं जो कि अदर कंट्री से इम्पोर्ट किए जाते हैं अपनी कंट्री में। क्लियर। तो अब ये चेक करना ज़रूरी है, इस चीज़ को चेक करना ज़रूरी है कि जो भी चीज़ बाहर से आ रही है हमारे कंट्री में वो सेफ़ हो, हमारे एनिमल हेल्थ के लिए, हमारे प्लांट हेल्थ के लिए, हमारे ह्यूमन हेल्थ के लिए, हमारे कंज्यूमर्स के लिए वो सेफ़ हो। उसको खाने से हमारे यहाँ पर कोई डिजीज़ नहीं होगा, हमारे लोगों को कोई नुकसान नहीं होगा। इस चीज़ को चेक करना ये जो है गवर्नमेंट की जिम्मेदारी होती है। क्लियर। तो उसके लिए क्या किया जाता है, उसके लिए डिफरेंट डिफरेंट स्टैंडर्ड सेट किए जाते हैं, डिफरेंट डिफरेंट जो है रेगुलेशंस बनाए जाते हैं। जैसे आपने I S I mark सुना होगा, बी I S mark सुना होगा, तो ये सब क्या है, ये सब स्टैंडर्ड हैं जिसको आप देखकर आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हाँ ये प्रोडक्ट जो है क्वालिटी प्रोडक्ट है, सेफ प्रोडक्ट है, हम इसको यूज़ कर सकते हैं। क्लियर। तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन WTO में इस चीज़ को लेकर, यानी कि कोई भी कंट्री अगर किसी दूसरे कंट्री से इंपोर्ट कर रही है तो उसके लिए वो रेगुलेशन खुद सेट कर सकती है, उसके लिए गाइडलाइंस खुद सेट सकती है, उसके लिए चेक पॉइंट्स जो है खुद डिसाइड कर सकती है। तो इसके लिए दो टाइप के एग्रीमेंट हुए, एक होता है SPS agreement और दूसरा था TBT agreement. Clear. तो how do you ensure that your country's consumer are being supplied with food that is safe to eat, and at the same time how can you ensure that strict health and safety regulation are not being used as an excuse for protecting domestic producer. तो जब SPS agreement हो रहा था तो उसमें पहला क्वेश्चन यही उठा कि कैसे हम इस चीज़ को इंश्योर करेंगे कि जो भी प्रोडक्ट हम बाहर से मंगवा रहे हैं अपनी कंट्री में, जो भी खाने वाला सामान हम बाहर से अपने कंट्री में मंगवा रहे हैं वो सेफ है कि नहीं सेफ है खाने के लिए। और साथ ही साथ हम जब रूल या रेगुलेशन बना रहे हैं, सेफ्टी रेगुलेशंस बना रहे हैं हेल्थ को लेकर, तो कहीं हम इतना स्ट्रिक्ट हेल्थ रेगुलेशन तो नहीं बना रहे हैं कि सामने वाला कंट्री जहाँ से हम इंपोर्ट कर रहे हैं वो उस रेगुलेशन को फुलफिल ही नहीं कर पा रहा है। उस रूल रेगुलेशन की वजह से अब वो सामने वाला कंट्री जो है हमारे यहाँ पर एक्सपोर्ट ही नहीं कर सकता, यानी, यानी कि हम जो है उस कंट्री से इंपोर्ट नहीं कर सकते क्योंकि उस कंट्री का जो प्रोडक्ट है वो हमारे सेफ्टी रेगुलेशन के अकॉर्डिंग नहीं है। तो कंट्री को ये भी देखना होता है कि वो इतना स्ट्रिक्ट जो है हेल्थ और सेफ्टी रेगुलेशन ना बना दे कि दूसरी कंट्री उसके यहाँ पर प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट ही ना कर सकें।
और बहुत सारी कंट्रीज ऐसा करती हैं जिससे कि वो बाहर से जो उनके कस्टमर हैं वो बाहर से जो है प्रोडक्ट को ना परचेज करें, बल्कि अपने ही कंट्री के प्रोडक्ट को वो परचेज करें। तो ये दोनों ही चीज़ों को ध्यान में रखकर जो डब्ल्यू टी ओ का एग्रीमेंट था, एस पी एस एग्रीमेंट, इसको बनाया गया। The sanitary and phytosanitary measure set out the basic rule for food safety and animal and plant health standard. तो ये जो एस पी एस एग्रीमेंट था ये जो है एक ऐसा एग्रीमेंट था जो कि अलाउ करता था डिफरेंट कंट्रीज को to set their own standard to protect human, animal और प्लांट लाइफ और हेल्थ। तो ह्यूमन की, एनिमल की, प्लांट की लाइफ को, उनकी हेल्थ को प्रोटेक्ट करने के लिए जो कंट्रीज हैं वो different regulations, health and safety regulation set कर सकते हैं, खुद के स्टैंडर्ड बना सकते हैं। बस उनको ध्यान क्या रखना है कि ऐसा strict hard and hard and fast rule नहीं क्रिएट करना है, स्टैंडर्ड नहीं सेट करना है कि जिससे कि जो बाकी, अ, जो कंट्रीज़ हैं वो आपके यहाँ पर वो प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट ही ना कर सकें। Clear. But it stipulates that regulation must be based on science and should be applied only to the extent necessary to protect human, animal और प्लांट लाइफ और हेल्थ। तो यहाँ पर एस पी एस एग्रीमेंट में ये भी कहा गया कि जो कंट्री है वो अपना स्टैंडर्ड तो बना सकती हैं ह्यूमन, एनिमल और प्लांट की लाइफ को, हेल्थ को सेव करने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए, लेकिन उनका जो रेगुलेशन होगा, उनका जो स्टैंडर्ड होगा वो साइंस बेस्ड होना चाहिए। ये नहीं कि आपने कुछ भी सेट कर लिया है, प्रूफ होना चाहिए उसका कि क्यों आपने वो स्टैंडर्ड सेट किया है। तो साइंस बेस्ड होना चाहिए और उस हद तक ही होना चाहिए जिससे कि उनका एनिमल, ह्यूमन और प्लांट लाइफ सेफ हो सके, कि उनको प्रोटेक्ट किया जा सके, उतने ही तक आप जो है स्टैंडर्ड सेट करिए। तो S P S agreement, S से सैनिटरी एंड पी एस से फाइटोसैनिटरी, तो सैनिटरी एंड phytosanitary agreement इसको कहा जाता है। क्लियर। तो यहाँ पर जो भी कंट्री बाहर किसी कंट्री से कोई भी सैनिटरी यानी कि एनिमल बेस्ड प्रोडक्ट, फाइटोसैनिटरी यानी कि प्लांट बेस्ड प्रोडक्ट जो है इंपोर्ट कर रही है, तो उसकी हेल्थ को लेकर, उसकी सेफ्टी को लेकर जो स्टैंडर्ड और रेगुलेशन है वो कंट्री खुद सेट कर सकती है। क्लियर। तो in 2004 India prohibits for a period of 6 month the import of domestic wild bird and their product from all countries in wake of outbreak of avian influenza. तो यहाँ पर क्या है, इंडिया के पास ये पावर था एस पी एस एग्रीमेंट में कि वो जो है खुद के स्टैंडर्ड गाइडलाइन सेट कर सकते हैं। तो 2004 में इंडिया ने, अ, जो है एवियन इन्फ्लुएंजा की वजह से डोमेस्टिक वाइल्ड बर्ड और उनके प्रोडक्ट्स को जो है बैन कर दिया था किसी भी कंट्री से जहाँ पर ये बीमारी फैले हो, वहाँ से ये इंपोर्ट नहीं होंगे 6 महीने के लिए। India prohibits for a period of 6 month the import of domestic wild bird and their product. तो डोमेस्टिक या फिर वाइल्ड बर्ड और उनके प्रोडक्ट को इंपोर्ट करने पर बैन लगा दिया गया था 6 महीने के लिए 2004 में। क्यों? क्योंकि एवियन इन्फ्लुएंजा नाम की डिजीज जो है वो फैल रही थी। तो अब जो है अगर किसी दूसरे कंट्री में एवियन इन्फ्लुएंजा जो है वहाँ बीमारी फैली है, वहाँ पे बर्ड में उनके प्रोडक्ट में है, अब वहाँ से आप इंपोर्ट करके लाओगे इंडिया में तो इंडिया में फैल जाएगा। तो इंडिया के लोगों की सेफ्टी के लिए, इंडिया के लोगों की जो है लाइफ को प्रोटेक्ट करने के लिए ये जो है स्टैंडर्ड सेट किया गया। तो ये SPS Agreement के तहत जो है सेट किया गया। तो SPS Agreement यही कहता है, यही कहता है कि जो कंट्री है जो किसी दूसरे कंट्री से कोई भी प्रोडक्ट इंपोर्ट कर रही हैं वो जो है अपना स्टैंडर्ड, अपना गाइडलाइन सेट कर सकते हैं, जिससे कि वो अपने एनिमल, अपने प्लांट, अपने जो है ह्यूमन के लाइफ को प्रोटेक्ट कर सके, उनकी हेल्थ को प्रोटेक्ट कर सके। लेकिन जो उनके गाइडलाइंस होने चाहिए, जो उनका स्टैंडर्ड होना चाहिए, वो साइंस बेस्ड होना चाहिए। तो ऑब्जेक्टिव ऑफ SPS Agreement आपको समझ में आ गया। पहला क्या हो गया कि टू प्रोटेक्ट ह्यूमन और animal life from risk arising from additives, contaminants, toxins और disease causing organism in their food. बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जिसमें एडिटिव डाल दिया जाता है, उसको जो है मिलावटी कर दिया जाता है, कुछ टॉक्सिन्स उसमें जो है या डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिज्म जो है उसमें मिला दिए जाते हैं, जिसकी वजह से ह्यूमन या एनिमल लाइफ को खतरा हो सकता है। तो उसके रिगार्डिंग जो है स्टैंडर्ड सेट किए जा सकते हैं। To protect human life from plant और एनिमल कैरिड डिजीज। बहुत सारे ऐसे डिजीज होते हैं जो कि प्लांट या फिर एनिमल के जरिए कैरी होते हैं। दूसरे जगह पे एनिमल को कोई डिजीज हुआ था, वही चीज़ अगर आपने अपने यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया, जैसे कि इन्फ्लुएंजा वाला केस है, तो आपके यहाँ पे भी जो है वहाँ पर इन्फ्लुएंजा फैल जाएगा। तो उससे प्रोटेक्ट करने के लिए ह्यूमन लाइफ को प्लांट और एनिमल कैरिड डिजीज से प्रोटेक्ट करने के लिए ये जो है SPS Agreement के तहत जो है स्टैंडर्ड सेट किए जा सकते हैं। टू प्रोटेक्ट एनिमल और plant life from pest disease और डिजीज कॉजिंग ऑर्गेनिज्म। तो अपने यहाँ पर जो एनिमल है, जो प्लांट हैं, उनको पेस्ट और डिजीज से बचाने के लिए जो है SPS Agreement के तहत हम स्टैंडर्ड सेट कर सकते हैं। टू प्रिवेंट और limit other damage to a country from the entry, establishment और स्प्रेड ऑफ पेस्ट, यानी कि अपनी कंट्री को डिफरेंट अदर जो है टाइप के डैमेज से बचाने के लिए हम जो है स्टैंडर्ड को सेट कर सकते हैं SPS Agreement के तहत। क्लियर। तो SPS यानी कि sanitary and phytosanitary agreement. The SPS agreement entered into force with the establishment of the World Trade Organization on 1 January 1995। तो 1 जनवरी 1995 से ही ये जो है SPS Agreement जो है वो एग्जिस्ट करता है। जब वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया तभी ये SPS Agreement भी जो है एग्जिस्टेंस में आया। It appears in the final act of the Uruguay round of multilateral trade negotiation signed in Marrakesh on 15 April 1994। तो 15 अप्रैल 1994 को मराकेश में जो है जो मल्टी ट्रेड नेगोशिएशन हुआ था उरुग्वे राउंड में, वहीं पर जो है ये SPS Agreement का भी जिक्र किया गया है। क्लियर। अब बात कर लें TBT Agreement की। तो TBT Agreement, TBT नाम से आ रहा है टेक्निकल बैरियर टू ट्रेड। यहाँ पे क्या होता है कि बहुत सारे जो कंट्री हैं अपने यहाँ पर इतना स्टैंडर्ड, इतनी गाइडलाइन, इतना जो है सर्टिफिकेशन सेट कर देती हैं, जिसकी वजह से दूसरे कंट्री अपने प्रोडक्ट को दूसरे कंट्री में एक्सपोर्ट नहीं कर पाती हैं। तो उससे रिलेटेड भी जो है एग्रीमेंट हुआ TBT, technical barrier to trade. यहाँ पर भी हुआ है कि कंट्री जो है अपना स्टैंडर्ड सेट कर सकती है, लेकिन उसी एक्सटेंट तक सेट करें जितना तक उनकी सेफ, वो अपने कंट्री के लोगों को सेव कर सके, अपने कंट्री के ह्यूमन, एनिमल और प्लांट लाइफ को सेव कर सकें, जिससे कि जो कंट्री है वो आसानी से एक्सपोर्ट भी कर सके, इंपोर्ट भी कर सके। तो डिफरेंट कंट्री से जो भी प्रोडक्ट आ रहे हैं उनको पहले जो है टेस्टिंग की जाती है, एक स्टैंडर्ड बना होता है, वो स्टैंडर्ड को जो है उनको फॉलो करना होता है, सर्टिफिकेशन प्रोसीजर होता है इंपोर्ट करने से पहले। तो ये सारी चीज़ें जो है वहाँ पर टेक्निकल बैरियर में आ जाती हैं। क्लियर। तो ये बैरियर भी जो है, ये जो टेक्निकल बैरियर है, इसको भी, इससे रिलेटेड जो भी स्टैंडर्ड है, रेगुलेशन है, वो कंट्री खुद सेट कर सकती है।
To protect human, animal और प्लांट लाइफ और health, to safeguard the environment और to meet the consumer interest, there are technical regulations, standard and testing and certification procedure, जिसको कवर किया गया है TBT Agreement में। तो टीबीटी यानी कि टेक्निकल बैरियर टू ट्रेड। तो इस technical barrier to trade agreement में ये बताया गया है कि जो कंट्रीज़ हैं वो अपने यहाँ पर रेगुलेशन, स्टैंडर्ड या टेस्टिंग या सर्टिफिकेशन प्रोसीजर होता है उसको सेट कर सकती हैं, जिसके जरिए वो अपने यहाँ पर जो है ह्यूमन, एनिमल या प्लांट लाइफ है उसको प्रोटेक्ट कर सकती है, अपने एनवायरनमेंट को सेफगार्ड कर सकती है, अपने कंज्यूमर इंटरेस्ट के लिए जो है यहाँ पर जो है स्टैंडर्ड सेट कर सकती हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कि आप जब हॉलमार्क वाला आइटम लेते हैं तो आप कॉन्फिडेंट होते हैं कि हाँ आपका जो सोना होगा, आपका जो गोल्ड होगा वो प्योर होगा। तो हॉलमार्क, ये हॉलमार्क क्या हो गया, एक स्टैंडर्ड हो गया, टेस्टिंग हो गया, जो कि सेट किया गया है आपकी गवर्नमेंट द्वारा, जिससे कि आपकी इंटरेस्ट जो है फुलफिल हो, यानी कि अगर आप जो है सोना परचेज करने जा रहे हो, गोल्ड परचेज करने जा रहे हो, तो आपको वहाँ पर धोखाधड़ी ना मिले। क्लियर। तो इसी तरीके से बहुत सारे प्रोडक्ट जो है बाहर कंट्री से इंपोर्ट किए जाते हैं, तो उनमें भी आपका जो है कंज्यूमर का इंटरेस्ट फुलफिल हो, उनको धोखा ना मिले, एनवायरनमेंट उनका प्रोटेक्ट हो, ह्यूमन एनिमल प्लांट लाइफ उनका प्रोटेक्ट हो, उसके लिए टेक्निकल बैरियर्स जो है यानी कि different technical regulation, standard, testing set किए जाते हैं, तो वो TBT Agreement में आ जाते हैं। तो ये जो TBT Agreement हुआ था ये टोक्यो राउंड में मल्टी ट्रेड नेगोशिएशन जब हो रहा था टोक्यो राउंड में, तब जो है technical barrier to trade agreement भी जो है वहाँ पर नेगोशिएट किया गया था 1979 में। अब यहाँ पर TBT Agreement का एक एग्जांपल देखिए, तो जो ऑटोमोटिव टायर्स एंड ट्यूब्स होते हैं उनका मैंडेटरी सर्टिफिकेशन जरूरी है, जिससे कि सेफ्टी ऑफ पीपल को जो है वहाँ पर सिक्योर किया जा सके, यानी कि पीपल को सेफ्टी का ध्यान रखा जा सके। तो इंडिया में इसको लेकर गाइडलाइंस जो है बनाए गए हैं। For compliance of this requirement all manufacturers of these product shall be required to obtain certification from Bureau of Indian Standard. तो इंडिया ने क्या किया, इंडिया ने जो लोग भी ऑटोमोटिव टायर्स एंड ट्यूब्स बना रहे हैं उनको ये मैंडेटरी कर दिया है कि उनको जो है सर्टिफिकेशन लेना होगा BIS, Bureau of Indian Standard का, उसके बाद ही उनका प्रोडक्ट हमारे कंट्री में जो है वो सेल किया जा सकेगा। तो जैसे pneumatic tyres for two and three wheeler, three wheeled motor vehicle के लिए अगर आप बना रहे हो तो उसके लिए I S one five six two seven होना जरूरी है। वहीं पर अगर आप pneumatic tyres for passenger car vehicles के लिए बना रहे हो डायगोनल एंड रेडियल प्लाई, तो उसके लिए आपको जो है I S one five six three three का स्टैंडर्ड बी आई एस मार्क होना जरूरी है। तो ये TBT Agreement है, यानी कि यहाँ पर क्या हुआ कि इंडिया ने अपने कंट्री के लोगों की सेफ्टी के लिए, पीपल की सेफ्टी के लिए जो लोग भी ऑटोमेटिक टायर एंड ट्यूब बना रहे हैं उनके लिए गाइडलाइन जारी कर दी कि आपको बी आई एस का मार्क का जो है सर्टिफिकेशन लेना पड़ेगा। अगर टू व्हीलर या फिर थ्री व्हीलर के लिए बना रहे हैं तो I S one five six two seven होना चाहिए। अगर आप जो है पैसेंजर कार व्हीकल के लिए बना रहे हैं तो I S one five six three three का बी आई एस सर्टिफिकेशन होना चाहिए। तो इस तरीके से जो कंट्री है वो अपने यहाँ पर डिफरेंट स्टैंडर्ड्स सेट कर सकती हैं पीपल की सेफ्टी के लिए, ह्यूमन की सेफ्टी के लिए, एनिमल की सेफ्टी के लिए। तो in any case whatever regulation countries use should not discriminate, यानी कि कोई भी रेगुलेशन अगर आप बना रहे हो तो इससे डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए कि आपके उस रेगुलेशन की वजह से एक कंट्री जो है आपके यहाँ पर इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर ले रही है लेकिन दूसरी कंट्री उस रेगुलेशन की वजह से वो एक्सपोर्ट नहीं कर पा रही है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। क्लियर? किसी भी रूल की वजह से डिस्क्रिमिनेशन यानी कि भेदभाव नहीं होना चाहिए। TBT measures could cover any subject from car safety to energy saving device to the shape of food cartoons. तो, तो जो टीबीटी मेजर्स हैं वो जो है डिफरेंट आइटम पर जो है आप एप्लीकेबल कर सकते हैं, चाहे वो कार की सेफ्टी को लेकर हो, चाहे वो एनर्जी सेविंग डिवाइस को लेकर हो, चाहे जो फूड कार्टून्स आते हैं उनको लेकर हो, सभी इससे रिलेटेड जो है TBT Agreement जो है वहाँ पे बनाया, टीबीटी जो मेजर्स है वो बनाए जा सकते हैं। Clear? The TBT agreement seeks to ensure that technical regulation, standard and testing and certification procedure do not create unnecessary obstacle. तो जो TBT Agreement किया गया वो एग्रीमेंट इसीलिए किया गया जिससे कि जो डिफरेंट कंट्री के जो टेक्निकल रेगुलेशन है, स्टैंडर्ड है, टेस्टिंग है या फिर सर्टिफिकेशन प्रोसीजर है वो जो है अननेसेसरी ऑब्स्टेकल ना क्रिएट करें एक्सपोर्ट और इंपोर्ट में। भाई अब पता चला कि आपने कुछ ऐसा टेक्निकल रेगुलेशन बना लिया या फिर ऐसा सर्टिफिकेशन प्रोसीजर बना दिया जिसको जो है अदर कंट्रीज फॉलो ही नहीं कर पा रही है, फुलफिल नहीं कर पा रही है, तो कहीं ना कहीं वो एक्सपोर्ट इंपोर्ट नहीं कर पाएंगे। तो TBT Agreement इसलिए किया गया कि जो भी कंट्रीज के टेक्निकल रेगुलेशन, टेस्टिंग या सर्टिफिकेशन प्रोसीजर हैं वो ऐसे होने चाहिए जिससे कि एक्सपोर्ट इंपोर्ट में कोई दिक्कत ना हो। और साथ ही साथ इस बात, इस एग्रीमेंट में ये भी ध्यान दिया गया कि जो कंट्री वो अपने खुद के स्टैंडर्ड जो है वो अडॉप्ट कर सकते हैं, उनका राइट है वो अपने स्टैंडर्ड जो है बना सकती है, जिससे कि वो अपने कंट्री के लोगों को सेफ रख सकें, अपने प्लांट अपने एनिमल लाइफ को प्रोटेक्ट कर सकें। तो the agreement does recognise countries right to adopt the standards they consider appropriate, यानी कि चाहे SPS Agreement हो चाहे TBT Agreement हो, दोनों में ही कंट्री को जो है छूट दी गई है, वो अपना स्टैंडर्ड सेट कर सकते हैं, लेकिन उनको अपना स्टैंडर्ड इस तरीके से सेट करना है कि जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट है उसमें ज़्यादा कुछ ऑब्स्टिकल ना हो और वो अपने कंट्री के हेल्थ को प्रोटेक्ट भी कर सके। Manufacturers and exporters need to know what the latest standard are in their prospective market. तो जो भी लोग भी एक्सपोर्ट कर रहे हैं या फिर इंपोर्ट कर रहे हैं, ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि जिस भी कंट्री में वो एक्सपोर्ट या इंपोर्ट कर रहे हैं वहाँ पर क्या स्टैंडर्ड है, क्या रेगुलेशन है TBT Agreement और SPS Agreements के तहत, उसको जो है वो जान लें। तो all WTO member government must maintain an inquiry point, an office designated to receive and respond to any request for information regarding the country's sanitary and phytosanitary measure. तो हर WTO member countries जो कि एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर रही हैं, ये उनकी जिम्मेदारी है कोई एक ऐसा इंक्वायरी पॉइंट बनाए, एक ऐसा ऑफिस जो है सेट करें जहां पर जो भी इंक्वायरीज आ रही है उनके सैनिटरी फाइटोसैनिटरी मेजर को लेकर उसकी डिटेल मिल सके। अब भाई हम जो है सपोज करें कि हम यूएसए से हैं, हम इंडिया में कोई प्रोडक्ट जो है एक्सपोर्ट करना चाह रहे हैं, तो उस केस में जो इंडिया में क्या सैनिटरी और फाइटोसैनिटरी के रूल्स हैं, क्या रेगुलेशंस हैं, उसके बारे में मुझे जानकारी के लिए कोई ना कोई ऑफिस में कांटेक्ट करना पड़ेगा ना। तो ये जो है इस एग्रीमेंट में बोला गया कि हर कंट्री को एक ऐसा इंक्वायरी पॉइंट बनाना होगा जहां पर जो अदर कंट्रीज हैं वो इन्फॉर्मेशन ले सकती हैं कि उनके यहाँ पे सैनिटरी और फाइटोसैनिटरी के क्या मेजर्स हैं। Whenever a government is proposing a new regulation or modifying an existing one which differ from an international standard and may affect trade, they must notify the WTO secretariat who then circulate the notification to other WTO member government. तो यहाँ पर यह भी चीज़ बताया गया है कि जब भी सपोज करके इंडिया ने कोई रेगुलेशन बनाया, अब जो है उनको उस रेगुलेशन में, उस स्टैंडर्ड में या फिर सर्टिफिकेशन प्रोसीजर में कुछ चेंजेस लाने हैं, तो जब भी आप कोई मॉडिफिकेशन करोगे, चेंज करोगे, क्लियर, तो उसकी जानकारी आपको डब्ल्यूटीओ सेक्रेटरीट को देनी पड़ेगी। फिर डब्ल्यूटीओ सेक्रेटरीट जो है वो बाकी अदर मेंबर को कम्युनिकेट करेगा। तो जब भी आप चाहे सैनिटरी फाइटोसैनिटरी से रिलेटेड हो, चाहे टीबीटी के रिलेटेड जो है वहाँ पे आप स्टैंडर्ड या रेगुलेशन जो है आप सेट कर रहे हो, चेंज कर रहे हो, तो उसकी जानकारी आपको डब्ल्यूटीओ सेक्रेटरीट को देनी होती है। हालांकि यहाँ पर टीबीटी SPS एग्रीमेंट में यह भी कहा गया है कि जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड होते हैं उन्हीं को जो है सभी कंट्री को अडॉप्ट करना चाहिए, जिससे कि जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट में ऑब्स्टेकल्स ना आए। अगर टीबीटी और SPS एग्रीमेंट को समराइज करें तो टीबीटी और SPS एग्रीमेंट जो डब्ल्यूटीओ मेंबर्स हैं उनके बीच में होता है, और इसमें यही चीज़ बताया गया है कि इस टीबीटी और SPS एग्रीमेंट के तहत जो कंट्रीज़ हैं वो खुद के यहाँ पे जो ह्यूमन, एनिमल और प्लांट लाइफ हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, कंज्यूमर के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए, अपने इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए खुद के रेगुलेशन सैनिटरी और फाइटोसैनिटरी को लेकर या फिर टेक्निकल रेगुलेशन जो है वो बना सकते हैं। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखना है कि ये ऐसे साइंस बेस्ड होने चाहिए और ऐसा हो, ऐसा होना चाहिए कि जिससे कि एक्सपोर्ट इंपोर्ट में दिक्कत ना आए, ऑब्स्टिकल्स ना क्रिएट हो। क्लियर। तो आप कंट्री है, आप जो है किसी दूसरे कंट्री से आप प्रोडक्ट मंगवा रहे हो तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आपका जो है राइट है कि आप जो है अपने यहाँ पर जो है स्टैंडर्ड सेट कर सकें कि किस स्टैंडर्ड के प्रोडक्ट आपके यहाँ पर आएंगे। लेकिन ये स्टैंडर्ड ऐसा नहीं होना चाहिए जिसकी वजह से एक्सपोर्ट ही ना हो, इंपोर्ट ही ना हो, ये सिर्फ आपके डोमेस्टिक प्लेयर ही जो है वहाँ पर काम कर रहे हो, डोमेस्टिक प्लेयर ही प्रोडक्ट बनाकर सेल कर रहे हो। एक्सपोर्ट बाहर से कंट्री से आ ही नहीं सकता क्योंकि आपने स्टैंडर्ड इतना हाई सेट कर दिया कि जिसको फुलफिल ही ना किया जा सके। तो ये जो है टीबीटी और SPS एग्रीमेंट होता है। Wish you all the best, keep watching.